जय हिंद दोस्तों, आपने पेपर की कटिंग तो देख लिया होगा। आपके भर्ती में फॉर्म जो है कितनी अधिक संख्या में पड़े, करीब 50 लाख। 50 लाख तो फॉर्म कंप्लीट नहीं पड़े, ये केवल रजिस्ट्रेशन का दिखाया गया। जो कंप्लीट आपका फॉर्म पड़े होंगे 42 से 45 लाख के बीच, जो सब लोगों ने फॉर्म सबमिट करके फॉर्म भरा होगा, ये जो है आंकड़ा फाइनल होने वाला है। अब इसमें जो है कारण क्या है इतनी संख्या में फॉर्म भरने का, एज रिलैक्सेशन। आप सोचिए, इस भर्ती में मैं जनरल से हूँ, अभी मैं इस भर्ती में फॉर्म भरने के एलिजिबल हूँ, जबकि मेरी नौकरी को करीब चार साल के ऊपर हो गया। तो चार साल के ऊपर हो गया तब भी मैं इस फॉर्म फॉर्म भर सकता हूँ। इसी वजह से कंपटीशन हुआ। सबसे ज़्यादा कंपटीशन हो रहा है महिलाओं में। तो महिलाओं में बारह हज़ार सीट है, करीब पंद्रह लाख आवेदन हुए हैं और एक सीट पे जो है एक सौ पच्चीस लोग दावेदार हैं। एक सौ पच्चीस लोग मामूली बात नहीं होती कंपटीशन में। हाँ, हालांकि इसमें जो ज़्यादातर जो मैरिड वुमेन है वही जो है फॉर्म अप्लाई किए हैं, ज़्यादातर में वो लोग काफ़ी है, लेकिन उन लोग को कहाँ दिक्कत होने वाली है फिजिकल में। फिजिकल इतना आसान नहीं होता, इसलिए उन लोग फिजिकल में छट सकती है अगर मेहनत नहीं करेंगे। बाकी जो यंग गर्ल हैं वो फिजिकल कर सकती और अपने एग्ज़ाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर हो जाइए। एग्ज़ाम आपका अभी बताएंगे कब आपका एग्ज़ाम होगा, तो फिलहाल अभी तैयारी करते रहो, एक सौ नब्बे नंबर का अपना टारगेट लेके चलें। अब बात करें मेल कैंडिडेट में पैंतीस लाख के आपके आवेदन में फाइनल फीस फीस जो है सबमिट जो है करीब तीस लाख लोगों ने आपके की होगी। तो एक सीट पर जो है करीब एक लाख एक अस्सी अस्सी के करीब लोग है दावेदार होंगे, अस्सी। तो कितना कंपटीशन हाई लेवल पे, और इसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा जो लोग काफ़ी दिनों से तैयारी कर रहे हैं और एज रिलैक्सेशन मिला है, तो कंपटीशन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा पहले और अब में। अगर एज रिलैक्सेशन ना मिला होता तो कंपटीशन में काफ़ी कम संख्या में आपकी बहुत कम मेरिट जाती, लेकिन कंपटीशन में एज रिलैक्सेशन मिलने से कंपटीशन काफ़ी बढ़ गया है। और चीज़ें आप देखेंगे ऑनलाइन क्लासों में कितने कितने मिलियन में व्यूज़ जा रहे हैं, तो आप सोच सकते हैं कितने लोग तैयारी कर रहे हैं और अच्छे लेवल से तैयारी कर रहे हैं। तो फिर आप लोग जान रहे हैं कितने नंबर में आपका होगा। तो अपना एक सौ दस क्वेश्चन लेके जनरल वालों में टारगेट लेके चले, तभी सिलेक्शन की राह आसान होगी। बाकी आपके लिए मैंने जो भी संभव प्रयास होते हैं मैं आपकी मदद करता हूँ। मैं जो भी आपको जैसे डिमांड रहती है उस टाइप की वीडियो बनाता हूँ। आप स्ट्रेटजी वीडियो देखिए जिसको आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, और जिनको मैथ नहीं समझ में आ रहा, जीएस नहीं, उनको रीजनिंग और हिंदी कैसे कवर करना उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया। तो आप चैनल पर जाइए, आपको सब सारी वीडियोस मिल जाएंगी। और आपको जीके कैसे पढ़ना, मैथ कैसे पढ़ना, सब कुछ मैंने बता रखा है। बस यही चीज़ें हैं। आपको अभी इतना अंतिम समय चल रहा है, जितना अच्छे से आप किताबों में समय देंगे और ऑफलाइन चीज़ें आप पढ़ेंगे तभी आपके कम समय में ज़्यादा चीज़ें कवर होंगी बुक से। ऑनलाइन पे ज़्यादा भरोसा मत रखें, एक दो घंटे क्लास देखिए, वो भी लाइव नहीं, डाउनलोडेड क्लास देखिए, डाउनलोड करिए उसको दोगुना स्पीड में, जिस हिसाब से अपना मन बने उस हिसाब से देखिए, लेकिन लाइव में अपना समय नहीं बर्बाद करना। अब दस बारह घंटा आपको कम से कम बारह घंटा किताब पे देना ही है, तभी इतना सिलेक्शन होगा। एग्ज़ाम, हाँ एग्ज़ाम में बात की गई है कि तीन पालियों की, तो तीन पालियों की बात की गई है। अब देखते हैं अठारह फरवरी था, फिर तो दो दिन दो दिन एग्ज़ाम होने वाला है, तो ये मान के चलो अठारह उन्नीस फरवरी हो जाएगा। तो हिसाब से फिर अब ज़्यादा आपका एग्ज़ाम नहीं बढ़ेगा, बढ़ेगा भी तो एक हफ्ता, इससे ज़्यादा डिले नहीं होगा मेरे हिसाब से। अपना लोग जो है, जो भी अपना एक टारगेट है, जो लोग आपको भटकाएं कि एग्ज़ाम बढ़ सकता है मार्च में, उनसे आप दूर रहें। अपना टारगेट 18 फरवरी है, यही एग्ज़ाम मान के चलें। और एक सीट पे आप जान ही रहे हैं कितने लोग दावेदार हैं, तो जो मेहनत करेगा वही जो है वर्दी पाएगा। भीड़ भाड़ से देख के आपको डरना नहीं है। अब जिसमें से मान लीजिए 30 लाख जो है फॉर्म फाइनल वाले हैं, अब इसमें सीरियस कैंडिडेट कितना होगा? सीरियस मान के चलो दो लाख, दो लाख सीरियस है, तभी आपके मान के चलो एक सीट पे 3 से 4 लोग दावेदार होंगे जो सीरियस वाले, जो बिल्कुल सीरियस कि उनको वर्दी किसी भी कीमत पे चाहिए और तैयारी भी उनकी चल रही है, तो फिर लगे रहें, तभी आपका सिलेक्शन होगा। इतनी आसान नहीं इस भीड़ में आपको आगे निकलना। और जो भी आपके डाउट रहा करें आप टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं या कमेंट बॉक्स कीजिए, मैं वहाँ आपके जवाब दूंगा। बस इस बार अभी से आज शपथ ले लीजिए कि इस बार मुझे 101% सिलेक्शन लेना और अपने माता-पिता का सपना पूरा करना है। तो पहले अपना टारगेट आपका होना चाहिए सिलेबस कंप्लीट करना और चीज़ों को कंप्लीट करना। और आपके दिमाग में ये चीज़ें नहीं आनी चाहिए कि मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। आपके दिमाग में कभी ये चीज़ आनी नहीं चाहिए। आपके दिमाग में होना चाहिए मुझे से, मेरा सिलेबस कंप्लीट है या नहीं, ये आपके दिमाग में हमेशा होना चाहिए। सिलेबस कंप्लीट, आपका फोकस सिलेबस पे है ना कि सिलेक्शन पे। सिलेबस कंप्लीट रहेगा, आपका सिलेक्शन किसी भी वैकेंसी में हो जाएगा। पहले सिलेबस पे कंप्लीट करें, उसके अच्छे से फोकस करें उस पर, ये आपका टारगेट होना चाहिए। जितना से ज़्यादा से ज़्यादा किताबों में समय देंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा। और भीड़ भाड़ से अपना जो भी आपको बहकाव में रहता है उनसे दूर रहे। कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा किताबों पे समय बिताएं, क्योंकि किताबें कम समय में आपको ज़्यादा चीज़ें सिखाएंगी। और ज़्यादा से ज़्यादा जो है ऑफलाइन टेस्ट देने या ऑनलाइन जो भी आपको परचेज लगता है, आपको अगर नंबर आपके कम आना है तो नंबर कम आपके देख के डिमोटिवेट नहीं होना है, क्योंकि नंबर बहुत लोग के कम आते हैं तो डिमोटिवेट हो जाते हैं कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। क्या पता जिस दिन आप एग्ज़ाम देने जाएँ, जो आपने पढ़ा हो वही आपके एग्ज़ाम में आ जाए तो आपके बल्ले बल्ले हो जाएगी। तो ऐसा नहीं है, जो जिनके मॉक टेस्ट में कम नंबर आते हैं उनका सिलेक्शन नहीं होता है। सिलेक्शन होगा अगर मेहनत आपने किया है अच्छे से, सिलेक्शन भी आपका।